India के पास कौन कौन सी वैक्सीन हैं जो कि India में, समझिएगा, एक तो India ने बनाई है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, India में अभी अवेलेबल है और India में लगाने के लिए गवर्नमेंट ने हाँ कर दी है, मैं उनकी बात कर रहा हूं। तो सबसे पहले तो अपन बात करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे भारत बायोटेक की। नाम है कोवैक्सीन, नाम सुना होगा, नाम तो सुना ही होगा। ये किसने, कैसे बनाई गई है? भारत बायोटेक ने बनाई है। ये हमारी, ये मेड इन India है, इसमें किसी का कोई हाथ नहीं है, India ने बनाई है। और बढ़िया बात यह है कि बहुत ही एक्सेप्टेबल है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं नजर आया अभी तक। बहुत बढ़िया बात है, कोवैक्सीन का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। पर ये किससे बनाई गई है? इनएक्टिवेटेड वायरस से बनाई गई है, जो वायरस मर गया है उससे बनाई है। दो डोजेस इसकी लगेंगी, इंतजार होगा कम से कम एक या दो महीने का, वो गवर्नमेंट आपको बता देगी, मतलब जब वैक्सीन लगाने जाओगे दूसरी डोज के बारे में बता देंगे। ये भी दो से आठ डिग्री सेल्सियस तक लंबे समय तक रखी जा सकती है, तो आपको पता होना चाहिए इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। कोवैक्सीन India बेस्ड है, मेड इन India है, हमने ही बनाई है। इसके अलावा दो वैक्सीन और है, आपने बहुत सुना होगा, नाम है कोविशील्ड। कोविशील्ड हमने नहीं बनाई, लेकिन ये जो सीरम इंस्टीट्यूट है पुणे, वो इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। बनाई किसने? बनाई है यहां पर ऑक्सफोर्ड और ये एस्ट्राजेनेका, इन दोनों ने मिलकर बनाई है। ऑक्सफोर्ड एंड एस्ट्राजेनेका, ठीक है, ये दो यूनिवर्सिटीज या फिर के दो ऑर्गेनाइजेशंस इन्होंने मिलकर बनाई है। कोश कोविशील्ड नाम है इसका। सीरम इंस्टीट्यूट पुणे वाला इसको मैन्युफैक्चर कर रहा है, जिसका मालिक अभी आउट ऑफ कंट्री चला गया धमकियों की वजह से, आपको पता होगा। इसकी भी दो वैक्सीन लगाई जाएंगी। और इसकी खास बात क्या है, दो से आठ डिग्री सेल्सियस तक छह महीने तक ये जिंदा रह सकती है। लेकिन को कोविशील्ड को लेकर काफी शिकायतें आई थी, पूरे पूरे हमारे India में नहीं आई है, लेकिन बाहर शिकायतें आ रही है कोविशील्ड को लेकर, कुछ शिकायतें आई थी, लेकिन उन शिकायतों के बारे में भी हम लोग बात करेंगे, किस तरह की शिकायत आई, क्या हुआ, हमें जानना जरूरी है ना, तो उसके बारे में आपको बताऊंगा। इसके अलावा अभी एक वैक्सीन जो है चौबीस अप्रैल को हमारी गवर्नमेंट ने बोला है कि ले लो, वो किसने बनाई है? रशिया, गमालेया, गमालेया रशिया की एक ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने बनाई, नाम रखा स्पुतनिक वी। स्पुतनिक नाम सुना होगा आपने। स्पुतनिक एक्चुअली रशिया का पहला स्पेस क्राफ्ट था, नाम उसका स्पुतनिक था। स्पुतनिक का मतलब होता है सबको साथ लेके चलो। तो उन्होंने बोला चलो उड़ने के टाइम पे स्पुतनिक कामयाब हो गया था, आपको पता है, तो उन्होंने दवाई का नाम भी स्पुतनिक रख दिया। तो अभी जो स्पुतनिक की दवाई है वो भी दो वैक्सीन लगेंगी और ये रशिया से आई है। इसको माइनस अठारह डिग्री सेल्सियस पर लिक्विड फॉर्म में रखा जा सकता है, लेकिन दो से आठ डिग्री सेल्सियस पर लिक्विड फॉर्म में नहीं रखा जा सकता, इसको सिर्फ ड्राई फॉर्म में रखा जा सकता है, यानी पाउडर फॉर्म में रखा जा सकता है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो स्पुतनिक पाउडर फॉर्म में जिंदा रहेगी, दो से आठ लिक्विड फॉर्म में नहीं रह सकती। तो ये वो वैक्सीन हैं जो कि India में अवेलेबल है। सवाल ये उठता है, अगर हमारे सामने मान लो कोवैक्सीन रखी हो, भाई आपके सामने डॉक्टर शीशी रखेगा, आज तो हमारे पास पता नहीं चॉइस भी है कि नहीं है, डॉक्टर कहेगा यही लगानी है, डॉक्टर को कोई चॉइस चॉइस हो गए, हाँ डॉक्टर साहब वैक्सीन लगवाने आए हैं, अच्छा डॉक्टर साहब कौन सी वैक्सीन लगाओगे? हमारे A2 motivation वाले सर ने कहा था तीन तीन वैक्सीन अवेलेबल है, तो झाड़ के कह देगा भाई यहाँ कोई तीन तीन वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, जो लगे वही लगवा ले। लेकिन थोड़े पैसे वालों के लिए या फिर अमीर लोग जो प्राइवेट में लगवाना चाहते हैं उनके पास चॉइसेस होंगी शायद। और मे बी आने वाले समय में आपके पास जनरली, अभी तो देखो अवेलेबल नहीं है फ्रीली, लेकिन आने वाले समय में क्या होगा कि ऐसा तो है नहीं कि बच्चे पैदा नहीं होंगे, बच्चे तो रेगुलरली पैदा होते जाएंगे। जब जब हम लोग सब वैक्सीनेशन लगवा लेंगे तो अब क्या होगा, जनरल मेडिकल स्टोर पे आपके पास है ना कोरोना की वैक्सीन अवेलेबल होंगी। अब वहां पर आपके पास चॉइस होगी, आप अपने बच्चे को कौन सी लगवाना चाहते हो, वहां पर कोवैक्सीन लगवाना चाहते हो या फिर कोविशील्ड या फिर स्पुतनिक वी। और बाकी अगर मान लो कोई बाहर की भी आ जाती है तो थोड़े थोड़े जैसे जैसे ग्लोबलाइजेशन बढ़ रहा है, आपको पता है ग्लोबलाइजेशन है ही, तो बाकी वैक्सीन भी कभी ना कभी तो India में आ ही जाएंगी। तो जब आपके पास चॉइस होगी तो आपको कौन सी लगवानी है, ये सवाल सबके दिमाग में होता है। अभी तो को पता नहीं कोई चॉइस मिलेगी कि नहीं मिलेगी। अभी बोलेंगे भैया हमारे बात तो कोविशील्ड है, लगवानी है तो लगवा लो, नहीं तो वो रहा दरवाजा, बाहर चले जाओ। <laughs> नहीं, अभी कोई चॉइस नहीं है तुम्हारे पास, अभी एक ही वैक्सीन है, मुश्किल पड़ रही है, अभी है ही नहीं वैक्सीन, कहां से लाएंगे। लेकिन आने वाले समय में आपके पास चॉइस होगी, तो आप जान लो कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, ये अच्छी है कि बुरी है, इसके कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है, ये अच्छी है कि बुरी है। मैंने आपको बताया कि कोविशील्ड में थोड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, किस तरह की प्रॉब्लम्स हैं, स्पुतनिक वी में क्या हुआ था, इसमें किस तरह की प्रॉब्लम्स हैं। अभी तक मैं बता देता हूं, जो तीन अपने पास अवेलेबल है ना India में, उसमें सिर्फ यही कोवैक्सीन है जिसमें कोई शिकायत नहीं आई है। इसमें थोड़ी बहुत शिकायत बाहर आई है, इसमें भी थोड़ी बहुत शिकायत बाहर आई है। अब क्या क्या शिकायतें आ रही हैं और क्या क्या इसके साइड इफेक्ट हैं उसके बारे में हम लोग बात कर लें।